या तो हम सब जानते हैं कि जितना जादा खाना उतना भेतर पर हर कोई लगी नहीं होता है आए देखते हैं कि आज के हाहा नॉम की चुनोती में किसमत किस का खाथ देती है मेरे पास कितना कम न्यूटेला है अरे तुम्हारे पास इतना जादा है हाँ यह बहुत बढ़िया है यहसा मैं तुरंट खालूंगी हमेशा कि तरह वो शुरू करेगा जिसे सबसे कम मिला हो तो में तुम पहले चलो मुझे कोई रिक्कत नहीं है इतने छोटे जार में तो कोई चमच नहीं आटेगी तो उम्हीं हुसाना होगा अब क्या करोगी अरे तुम दोनों चोपो जाओ और वैसे मेरे पास एक आइडिया है इस न्यूटेला को जल्दी से खाने के लिए देखो कितनी चोटी चमच है और इसके ही मदद से मैं यह स्वादी स्ट्रीट खाऊंगी काश मेरे पास अनलिमिटेड सप्लाई न्यूटेला होता यह जाट बहुत जल्दी खत्म हो गया पता भी नहीं चला एलेक्स अब तुम्हारी बारी है हुरे आखिरकार मैं भी खा सकता हूँ अच्छा है कि मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी मैं साधरान चम्मत से खा सकता हूँ शायद तुम मेरे साथ शेयर करना चाहो मुझे और न्यूटेला खाना है तुमने यह क्या किया मुझे सच में भूख लगी है थीख थीख फिर कोशिश करते है तुम ऐसा नहीं कर सकते हो अच्छा थीख हो गया फिर नहीं करूगा फिर तुम नहीं करोगे क्योंकि आप तो मैं यूटिलर पक काखा कर रहूंगी धन्यवाद यार यह तुमने क्या किया तुमने मेरी चमज गंदी कर दी अब मैं कैसे खाऊंगा पता नहीं पर वो बहुत स्वादिस था फिर शुक्रिया मैं यह कैसे खाऊंगी अपना हाथ गुसा कर देखता हूं मेरा हाथ बहुत बड़ा है और एक और समस्या आ गई है मैं अपना हाथ कैसे निकालू ओ जार तो गया पर मेरा हाथ निकल गया और इस पर थोड़ा न्यूटिलर लगा हुआ है मैं अपने हाथों से नहीं खाऊंगी मेरे पास इसके लिए बड़ी चमच है और मेरे पास आइडिया है कि मैं थोड़ा नियूटिलर अपने लिए क्या से चुरा सकती हूँ हैलो तुमने मुझे क्यो टरा दिया तुम्हारी वज़े से मेरे चमच नियूटिला में गिर गई अब मुझे ये निकालना होगा मुझे बखका यकीन है कि मदद के बिना जैन नहीं निकल पाएगी धन्यवाद यह कितना मज़ेदा था मैं तो चॉकलेट की दुनिया में थी हाँ, अब तुम खोदी चॉकलेट की तरह लग रही हो मुझे फिर सबसे चोटा मिला है इसका तरबूज है मुझे ज़्यादा मिला है और मुझे सबसे ज़्यादा मिला है मैं दूसरे दौन में भी तुमें शुरू करोगी बेतर होता अगर मेरी बारी सबसे अंध में आती फिर मुझे एक बड़ा सा तरबूज मिलता आसा ही के छोटा वाला भी स्वादिस्टो अब तक तो लग रहा है के बहुत कड़ा है ओ, इसका स्वाद बहुत अच्छा है छोटा है, पर फिर भी और उसके साथ मैं एक अच्छी ट्रीक भी कर सकती हूँ देखो अलेक्स अब तुम चलो हाँ, बिल्कुल पर पहले मुझे यह सोचना होगा कि इस तरबूज को तोड़ा कैसे जाए यह काफी बड़ी है उमे धेकिक साधरन चाकु से काम हो जाए अब मेरे हाथों को थोड़ा काम करना होगा सिर्थ इस तरबूज का छिलका निकालना है अब मुझे मिल गया एक बड़ा रसदार बॉल यह तरबूज बहुत स्वादिस्ट है तुम इतनी जल्दी क्यों खा रहे हो गले में फस जाएगा सब ठीक है उप उसने तो फायर कर दिया हेलमेट पहनो अपने सिर को बचाओ माफ करना तरबूज के बीच मेरे गले में फस गया थे मुझे तो लग रहा था कि हम मर जाएगे पर वो सब छोड़ो मैं खुश हो कि मेरे पास एक पूरा तरबूज है इसमें एक छोटा सा छेट बनाते हैं जूस निकालने के लिए देखो मैंने कितना बड़ीया काम किया है अब इसमें एक नल लगा दिते और जूस मेरे गलास में गिरेगा ठीक है मैं अपने जूस के लिए जितना इंज़ार करना हो उतना करूंगी मैं तो सो ही जाऊँगा जब तक तुम सो रही हो हम मजे करते हैं या क्या तुम भी वही सोच रही हो जो मैं सोच रहा हूँ हाँ, हमें उसका जूस चुराना होगा जब तक वह सो रही है एलेक्स, तुम उसका सर उपर करो जब तक मैं ग्लास किच लेती हूँ तब वो उठे ना बहुत बढ़िया हमें अब सम्मिल गया अब हम ये लाजवाब जूस पी सकते हैं क्या जूस कहा है मेरा जूस कहा गया तुमने मुझसे चुराने की हिम्मत कैसे की मैं सो रही थी ये सही नहीं है पर ये बहुत स्रादिस्ट है मेरा जूस वापस दो मैं ये जल्दी से पी लूँगी अरे हाँ ये जूस तो सच में कमाल का है हम तुमसे सहमत है चेन के पास कितना बड़ा अंडा है वो बिलकुल लखी नहीं है ये कोई हसने की बात नहीं है तुम्हारा अंडा छोटा है मतलब तुम शुरू करो हाँ एलक्स पहले जाएगा मुझे तो अंडो से अलर्जी है मा यह नहीं खा पाऊँगा चिन्ता मत करो मेरे पास एक जादुई चाकू है जिसे तुम अंडे को तोड़ पाऊगे भणने बाद मैं ऐसी मदद नहीं चाहरा था पर ठीक है हरे चाकू से सच में मदद हुई चलो देखता हूँ इस अंडे का स्वाद कैसा है साधिस है ना नहीं यह बहुत गंदा था अगर यह इतना गंदा है तो मैं यह कैसे खाऊँगी अरे हाँ इसे कच्चा क्यों खाऊँ अगर इसे कुछ स्वादिश बनाया जा सकता है मेरे पास एक छोटा सा किचन है इस छोटे से अंडे के लिए और एक खास छोटा फ्राइंग पैन इतना प्यारा है ना बस कुछी सेकेंड में मेरे पास एक छोटा तला हुआ अंडा होगा अभी मैं एक छोटा प्लेट निकाल लेती हूँ और ये छोटा नैप के लगा लेती हूँ लगता है मेरे अंडा पक ग्या है समय आ गया है इसे खाने का बड़ी आइडिया है पादिश था? बहुत, मेरा तो हो गया तो जेन, चलो अब तुम्हारी बारी है मैं बहुत ताकतवर हूँ तो मैं ये आसानी से तोड़ दूँगी अरे, मेरा अंडा तोड़ना इतना आसान क्यों था अंदर क्या है? वा, ये कोई अंडा नहीं है, ये एक पिन्याटा है मैं इसे और तोरूँगी भ्यान से हम भी यहाँ है तो क्या हुआ, मुझे तुमसे फर्क नहीं पड़ता मुझे तो इसके टेस्टी ट्रीस पाने है वो भी जल से जल देखो, यहाँ कितने सारे कैंडी है क्या हम भी खा सकते हैं? नहीं प्लीज यार, हमें भी दो ना ठीक है, बस मुझे परेशान मत करो फ्लीज फिर सबसे छोटा हिसा मिला है और मैं भागेशाली हो पर इस बार मैं सबसे भागेशाली हूँ मेरे पास एक बहुत बड़ा बकेट है हमेशा की तरह शुरू करो में? या कोई हसने की बात नहीं है आज किसमत मेरा साथ ही नहीं दे रही है ठीक है, अब कम से कम मैं थोड़ी कैंडी खापाऊंगी कितने कम है, तुम तो अगिन सकती हो तो क्या हुआ? यह बहुत स्वाधिस्ट है मेरे पास एक अच्छा एडिया अच्छा है, अब मैं अपना खाना शुरू करती हूँ मैं तो इसे खाना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत स्वाधिस्ट होते है अरे वाँ, मजा ही आ गया बहुत स्वाधिस्ट है यह हाँ, तुमारे दातों पर लग गया है और अपना पेट देखो अब समय आगे यह पता लगाने का कि मेरे लिए क्या इंजार कर रहा है वाँ, हाँ, सच में मुझे विश्वास नहीं हो रहा है मुझे लगा बहुत सारे कैंडी होंगे पर यहाँ तो एक बढ़ा सा है मुझे समझनी आ रहा है कि इसे कैसे खाऊ नहीं हो रहा है मेरे पास एक आइडिया है इसको आराम से खाने के लिए मैं इन कैंडी को छोटे टुकडों में काट सकता हूँ चलो शुरू किया जाए अरे देखो यह कोई साधरन कैंडी नहीं है इस बड़े कैंडी के अंदर बहुत सारे स्कीटल्स भरे हुए है इसको आतिस लग रहा है मुझे पता है बड़ तुम दोनों को एक कैंडी भी नहीं मिलेगी सारे स्कीटल्स मुझे जाएंगे क्योंकि यह मेरे है और हाँ, सच में यह कमाल के है समसे कम एक तो दे दो नहीं, मैं तुम्हारे बिना यह समहाल लूँगा जब तक तक तुम उस तुक्रे के साए बिजी हो मैं दूसरे वाला ले लेती हूँ क्या तुम्हें लगा मैं वो नहीं देखूँगा वो जे सब दिखता है और मैं जानता हूँ कि इस चोरी को कैसे रोका जा सकता है यह क्या क्या अब तुम्हें समझाएगा कि चोरी करना बुरी बात होती है मैं अंदर के सारे कैंडी खा लिया हूँ अब मैं इस चॉकलेट बॉल को छोटा बना सकता हूँ यह मैं आसानी से खा लूँगा तुम्हारा पेट कितना बड़ा हो गया है हमारे साथ शेयर कर लेना चाहिए था भुखर लगता इस बार डोरी टोज हमारा इंजार कर रहा है मुझे चिप्स बहुत पसंद है पर तुमने यह नहीं सोचा कि टोरी टोज कितने तीखे होते है और मुझे सबसे बड़ा पैक मिला है मैं खुश हो कि मुझे सबसे नन्ना वाला मिला है इसका मतलब है कि मुझे ज़्यादा देर परिशान नहीं होना होगा और मैं यह चिप्स जल्दी से खालूंगी अगर यह इतने छोटे हैं तो यह पक्का तीखे नहीं होंगे मैं गलती, यह भयानक है मैंने इससे ज़्यादा तीखी चीज अपने जिन्दिगी में कभी नहीं खाई है तुम्हें अपना चेरा देखना चाहिए था तमाटर की तरह लाल हो गई थी यह तुम्हें हसने वाले बात लग रही है अब मैं देखते हूँ कि तुम वो चिप्स को खाते वक्त कैसे देखते हो ठीक है, तुम ज़्यादा नोटंकी कर रही थी यह बुरे नहीं है बिल्कुल भी तीखे नहीं है मुझे तो पसंद आए मैं और खाना चाहता हूँ स्वादिस्ट है बहुत स्वादिस्ट है खानी चाहिए? नहीं, कोई जर्वत नहीं है सब ठीक है यह चिप्स बिल्कुल ठीक है नहीं है अरे नहीं ओ, ओ, कुछ गर्वर होने वाला है यही थे स्वादिस्ट चिप्स जो बिल्कुल देखे नहीं थे हसो मत जेन, तुम्हारे पास अभी भी एक पूरा पैकेट है देखते हैं, तुमी से कैसे संभालती हो मुझे डर लग रहा है आशा, मैं जलना जाओ ओ, पैक नहीं खुल रहा है अमें डरीटोस कैसे खा पाऊंगी बहुत आसान होगा इस बगीची वाली कैची से काटो बहने बाद, मैं तुम्हारी मदद के बिना क्या करती जड़ाद देखो कितना बड़ा चिप्स का टुकड़ा है और यह बहुत तीखा है मैं यह कैसे खाऊंगी यह बहुत तीखा है मैं नहीं खा सकती तुम्हें खाना ही पड़ेगा ठीक है, ठीक है, चिलाओ मत खासा है, मुझे कुछ हो ना जाए देखने में ही भयानक लग रहा है हाँ, सच में जेन, क्या तुम ठीक हो? मैं, मैं ठीक हूँ पिचारी जेन हमें उसे और खुद को इस आग से बचाना होगा जेन, क्या तुम जिन्दा हो? मैं जिन्दा हूँ पर मुझे ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है तुम डरामनी लग रही हो सही कहा अब खाने का समय है मुझे लगता है मेरे पास ढकन के नीचे कुछ सुगंदी थै वाँ, यह एक वाफल है बारवी, चलो पता लगाती कि हमारे पास क्या है वाँ, एक बड़ा गोल तर्बूर अरे नहीं प्रिकोन ये मेर्च मुझे इसकी उमीद नहीं थी मुझे मेर्च से नफरत है मुझे डर लग रहा है यह बहुत तिकी होगी बुरा नहीं है और यह काफी कम भी है इसे तुमें काट कर खाना होगा तुमें लगता है कि मैं यह सम नहीं कर पाऊंगी देखो, मैंने लगबग सब खा लिया और मुझे बुरा भी नहीं लगा लगता है मैंने जल्दी बोल दिया मैं जल रही हूँ मुझे पानी चाहिए, तुरान उसने लगबग हमें जला ही दिया था अरे नहीं, फिर से रुको लीला तुम्हारी वाफल अच्छी तरह से पख गई है अब यह सिर्फ एक जला हुआ टुकडा है मैं उसे नहीं खाना चाहता लीला अभी भी आप से घीरी हुई है चलो उसके सिर्फ एक तर्बूज रख दे अब बेतर है तुमने यह क्यों किया यह तर्बूज वापस लो अरे ध्यान से तुमने लगब मुझे मारी दिया यह अच्छी बात है कि अंदर अभी भी थोड़ी तर्बूज बाकी है बहुत अच्छा यह बहुत ही सुगंदित और रसदार है यह मुझे पसंद है इसका स्वाद कमाल का है मुझे आर चाहिए पर अब खत्म हो गया है अब एलक्स की बारी चलो खाओ मेरे हिसाब से इसे फैंक देना बेतर होगा इसका स्वाद कोईले की तरह है कड़वा और यह दातों पर भी कुड़कुडे लग रहे है हजीब है मुझे ऐसा लगा थे कि तुम्हें वोफल पसंद है ऐसी नहीं है इस बार पहले मुझे शुरू करना है वाह कितना बढ़िया यह एक बर्गर है और यह गोल है देखो इसमें कितने सारे टॉपिंग्स है और कम बन मुझे यह बर्गर बहुत पसंद है मुझे भी दो ना बिल्कुल नहीं यह मेरा बर्गर है और इसे मैं खुद ही खाऊंगी मुझे अपने आखों पर विश्वास नहीं हो रहा है यह एक कौकरूच है यहाँ ओ मेरे प्यारे कौकरूच तुम अच्छे समय पर मिले हो मैं इसे बर्गर पर रखूँगा क्या? यह कौकरूच कहा से आया? यह मुझे पर चल रहा है बचाओ वाँ, क्या फैका है बार्वी, तुमने यह मुझे पर क्यों फेका? एलेक्स, तुम्हें मेरा बर्गर चाहिए था न? यह लो यह तुम्हें क्यों किया? यह तुम्हारी करने का फल है खाओ चलो देखता हूँ यहाँ क्या है वाँ, फूर जेली में मुझे यह लेना है तुरंट चलो ध्यान से करो सब को चुर कर मेरे चेरे पर आ रहा है फूर जल्दी यह मेरा होगा कितना अच्छा है चलो देखें यहाँ क्या-क्या दिल्चस्प है कुछ काम नहीं कर रहा है अजीब, उंगली चिप-चिपी क्यों हो रही है स्वादिस्ट, मैं समझ गया इस फोन को खाया जा सकता है वाँ, अंदर चॉकलेट भी है मैं कितना किस्मत वाला हूँ मैं एक टुकड़ा भी नहीं छोड़ूंगा लग रहा है कि यह सच में स्वादिस्ट है वैसे जल्ली भी कुछ बुरा नहीं है शेर करने के लिए धन्यवाद अब मुझे देखना चाहिए कि मेरे पास क्या है वाह नैचोस पादिस्ट लग रहा है खा कर देखती हूँ यह कितना क्रंची है बहुत बढ़िया लेकिन एक ही काफी नहीं है मुझे और चाहिए एक पुरा टावर बनाती हूँ यह शानदार निकला अब बस इसे मुझ में डालना बाकी है अच्छी तरह से हुआ अरे लग रहा है कुछ गरबर है तुम्हारे गाल स्ट्रेच हो गया है मेरे साथ सब कुछ ठीक है नई डिश बहुत बढ़िया गाजर मुझे यह नहीं चाहिए था स्कीटल्स मेरे लिए यह ठीक है मेरे लिए भी मुझे अपने जबडों के साथ काम करना अच्छा लगता है मुझे लगता है कि हमें अभी शुरू करना चाहिए देखो यहां कितने सारे गम है कितना बढ़िया अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा की से कैसे खाना है देखो वा तुम एक्सपर्ट हो बस इतना ही नहीं जो मैं करने में सक्चम हूँ अब बबल बनाने का समय है मुझे हार मानने की आदत नहीं है मैं यह कर सकता हूँ फिर से कोशिश करूँगा चलो आरे हो भी जा मुझे तो लगता है कि तुमी फट जाओगे मुझे यह करना ही होगा बस काफी है यो मेरा गम कहा है मैं खोज रूँगा मिल गया कितना गंदा लग रहा है यह बहुत कचड़ा है अगर तुम्हारा हो गया हो तो मैं शुरू करती हूँ इसका रंग कितना सुन्दर है चलो देखते हूँ कि अंदर क्या है हरी कैंडी बहुत बढ़िया यह सेव की याद दिला रहा है मैं बस इस पर अमना समय बरबाद नहीं करूँगी मैं यह सारा एक बार में खालूँगी मैं यह करने में माहिर हूँ अब दूसरे पैकेट को भी खोलने का समय है और यह कैंडी जाएगी टेबल पर कितनी चमकदार और सुन्दर लाइन है अब यह सब सीधे मेरे मूँ में आएगा मैं वैक्यूम क्लीनर की तरह हो गई हूँ बस हो गया केवल इसे चमाना मुश्किल हो रहा है लीला मेरी राय में अपनी दोस्त के साथ थोरी शरारत की जाए तुम क्या कर रहे हो अलक्स यह पंक हटाओ अरे तुमहारे चेरे पर कुछ दाने निकलाए है तुमहारे चेरे पर भी वाह यह स्वादिस्थ है असल में वह मेरी कैंडी है मुझे खुशी है कि हमें भी वह खाने को मिल गया मैं अपने गाजर के बारे में तो भूली गई हूँ सचको वो तो मुझे नहीं लगता है कि मुझे पसंद आएगा अरे नहीं ये बुरा नहीं है ये काफी क्रंची है मुझे पसंद आया मैं इसे खाते रहना चाती हूँ मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे ये साधरन गाज़त इतनी पसंद आएगी ये कमाल का था दोस्तो लेकिन मुझे कुछ हो रहा है क्या हो रहा है लगता है मेरे दाथ बड़े हो गए है अरे, वो एक खरगोस में बदल गई है भागो वो कितने भोले हैं ये सिर्फ एक मजाक है मैं किसी स्वाधिश चीज का इंतजार कर रहा हूँ वाँ, क्या ये चॉकलेट बार है हटो, ये मेरी है कितना बड़ा चौकोर है और कैसा रहेगा अगर मैं इसे तोड़कर दो टुकड़े में बना लू अब ये मेरे पंजे की तरह काम करेंगे मैं बहुत खतरनाक हूँ वाँ, इसके अंदर दूद की फिलिंग है चॉकलेट मुझे ताकत देता है मैं एक बार में सब खा सकता हूँ चलो ठीक है, हमें करने के लिए बहुत कुछ है बार में क्या तुम्हें किसी चीज की महक आ रही है ये बदबुदार ब्लू चीज है बेदर होगा कि तुम फिर से प्लेट से धग दो या फिर जल्दी से खा लो पर मैं ये नहीं खाना चाहती इसकी महक ना, आये इसके लिए अपनी नाग बन करनी होगी बसे भी ये बहुत खराब है तुम इसे ऐसे नहीं फेक सकती खाओ मुझे उल्टी होने वाली है कितनी भयानक बदू है मुझे तुरंट एक पीन की जरुवत है और मुझे लेटने की जरुवत है मैं ठीक हूँ अब मेरी बारी है देखने की कि मुझे क्या मिला है प्रिंगल्स सूपर मुझे ये कैन जल्दी से खोलना है क्या तुम मुझे भी थोड़ा दोगी बिल्कुल नहीं इसे मज़ा चाखाना ही होगा मेरे पास एक आईडिया है मैं इस बैकेट पर चिपका दूँगा इसको बार्वी, देखो उधर क्या है बुद्दू, उसमें विश्वास कर लिया इस तरह से बहुत बेतर देखो, कैन पर क्या लिखा है अरे नहीं मुझे तीखा पसंद नहीं है इसे तुम ले लो हाँ हाँ, क्यों नहीं, खुशी से तुमने मुझे धोखा दिया अब इसे वापस करो कितना स्वादिस्ट है यह अच्छी बात है कि मैंने तुम चिप्स नहीं दिया मेरे पास एक शानदार आइडिया है चिप्स को कैन से बाहर निकाल देती हो कितना सुन्दर टावर है और इसकी सुगन तो कमाल की है यह बहुत कमजोर है गिर गया तुम फिर से अलक्स कोई बात नहीं, मेरे पास एक आइडिया है मैं इससे भी अच्छा कुछ करूँगी वाई, यह बहुत अच्छा है यह असान नहीं था निकिन मैंने कर लिया अरे, दूर हटो यह मास्टरपीस मेरा है क्या खुश्दू है इस तरह से चिप्स को खाना और भी आसान है इसमें पहले एक तरफ से काटते है फिर दूसरी तरफ और फिर यह दो टुकडों में बढ़ जाता है और दूनों टुकडों को मज़े लेकर खाया जा सकता है मेरे दाथ अच्छा काम कर रहे है है न यह मज़ेदार अबे भी थोड़ा सा है तो धकार उप्स